नमस्कार दोस्तों, KISHOR ASTROLOGY में आप सभी का स्वागत है और आज पेश है तीसरा प्रश्न। आपने हमारे लगातार दो प्रश्नों के बहुत सही जवाब दिए हैं, बहुत अच्छा रिस्पांस आप सबका रहा है। तो इसी संदर्भ को आगे बढ़ाते हुए तीसरा प्रश्न जो हमारा रहेगा वो ये है कि आपको बताना है कि पत्रिका में यानी जन्म कुंडली में गुरु का आश्रम किस भाव से देखा जाता है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि गुरु का आश्रम किस भाव से देखा जाता है। तो ये हमारा तीसरा प्रश्न है और जो भी कोई इसका सही जवाब देगा उनमें से किसी एक की जन्म पत्रिका का हम यहाँ पर लाइव समस्या समाधान करने की कोशिश करेंगे और उसको उसके बारे में सब कुछ बताने की कोशिश करेंगे, संपूर्ण विश्लेषण किया जाएगा। यहाँ मैं आपको बता दूं कि जो पहली प्रतियोगिता हमारी थी उसमें हमने पूछा था कौन कौन सी राशियां ऐसी होती हैं जिनमें कोई ग्रह उच्च का या नीच का नहीं होता। तो इसके जवाब में बहुत सारे उत्तर हमारे पास आए हैं। इसका सही जवाब है दोस्तों मिथुन राशि, सिंह राशि, इसके अलावा धनु राशि और कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, ये चार राशियां ऐसी होती हैं जिनमें कोई भी ग्रह उच्च या नीच का नहीं होता है। अब जो आज के हमारे विजेता रहे हैं, जो प्रथम विजेता जो हमारी प्रथम प्रतियोगिता के रहे हैं, उनका नाम है प्रतीक अग्रवाल। जी हाँ दोस्तों, प्रतीक अग्रवाल जी ने इसका सही जवाब हमें दिया था। हालांकि बहुत सारे अन्य लोगों ने भी हमें सही जवाब दिया है। तो यदि प्रतीक अग्रवाल जी हमें सुन रहे हों तो उन्होंने हमें प्रतीक अग्रवाल 8486 के नाम से कमेंट भेजा है, जिसमें उन्होंने बिल्कुल सही जवाब दिया है। यदि हमें वो सुन रहे हैं तो कृपया करके अपने कुछ प्रश्न और अपनी डिटेल्स और आपने क्या-क्या पढ़ाई लिखाई की है वगैरह वगैरह आप हमें कमेंट्स बॉक्स में भेज दीजिएगा। आपकी कुंडली का निःशुल्क समस्या समाधान किया जाएगा, वो भी लाइव यूट्यूब के माध्यम से ही, जिसे सब लोग देख पाएंगे, समझ पाएंगे कि कुंडली किस प्रकार से देखी जाती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो आज का प्रश्न जैसा कि मैंने बताया, तीसरा प्रश्न हमारा यह है जो आपको ये बताना पड़ेगा कि गुरु का आश्रम पत्रिका में कुंडली के किस भाव से देखा जाता है। और जो भी कोई प्रश्न सही जवाब देगा उसको हम समस्या समाधान निःशुल्क रूप से करके देंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही। आप सबने मुझे सुना, आप सबका धन्यवाद। नमस्कार।